Today we will study English course book of class 5th. This is our chapter number 4. Sometimes it's fine to feel bored. Means कभी-कभी बोर फील करना भी अच्छा होता है। Here Sammy and Mike are talking to each other. Sammy बोलती है कि माइक मैं बोर हो रही हूँ, कुछ एक्साइटिंग सा करते हैं। तो माइक बोलता है कि इट्स ऑल राइट, कभी-कभी बोर होना भी ठीक होता है। तो सैमी बोलती है कि क्यों सही होता है बोर फील करना? तो माइक बोलता है कि कभी-कभी ऐसे ही, वेंकट से पूछो और फिर तुम्हें समझ आएगा कि क्यों। Here our story begins. Venkat loved annoying his sister. Venkat जो है उसे अपनी बहन माला को परेशान करना बहुत ही अच्छा लगता है। उसे उसका जो फेवरेट मग है, माला का जो फेवरेट मग है, उससे पीना बहुत अच्छा लगता है। वो ब्लैक कलर का जिसपे कि बेस्ट फ्रेंड्स फॉरएवर लिखा है पिंक ग्लिटर से। माला की जो बेस्ट फ्रेंड थी मालती, उसने उसे ये गिफ्ट किया था उसके लास्ट बर्थडे पे। तो माला जो है वो चिल्लाकर बोलती है कि मम्मी ये मेरे मग से दोबारा से पी रहा है। और वेंकट जो है वो मग की जो ब्रिम है, मीन्स मग के चारों तरफ अपनी टंग से उसको लिक करता है और माला से आई कांटेक्ट भी करता है, जैसे कि वो उसको जानबूझ के ये सब कर रहा हो। और फिर माला बोलती है, ew mamma, why don't you stop him, he is slobbering all over the mug. और फिर माला फिर अपनी मॉम से कंप्लेन करती है कि आप इसे रोकती क्यों नहीं, ये अपनी टंग से पूरे चारों तरफ उसको लिक कर रहा है, मीन्स चाट रहा है। तो उसकी जो मॉम थी वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा एनॉयड थी, मीन्स बहुत ज़्यादा चिड़ी हुई थी, क्योंकि उन्हें खुद को भी वर्क के लिए रेडी होना था और अपने बच्चों को भी स्कूल के लिए रेडी करना था। और फिर जो उनकी मॉम है वो बोलती हैं कि वेंकट टाइम वेस्ट करना बंद करो और जल्दी से मिल्क पी लो। माला तुम बड़ी हो, तुम्हारा जो छोटा भाई है वो सिर्फ अपने एज जैसी हरकतें कर रहा है, मीन्स इस एज में बच्चे जैसी हरकतें करते हैं वो वैसे ही कर रहा है, उसको इग्नोर करो। और फिर इस टाइप से उन्होंने उनकी जो फाइट थी वो कुछ टाइम के लिए बंद कर दी। और ये जो टाइम है, जिस टाइम की ये स्टोरी है, वो रेनी जुलाई की आफ्टरनून थी।
और जो वेंकट है वो विंडो के तरफ बैठा हुआ था और मॉनसून की जो डाउन पोर मीन्स जो हल्की हल्की बारिश हो रही थी वो देख रहा था। माला जो थी वो डांस प्रैक्टिस पे थी और जो वेंकट था वो बाहर खेलने के लिए नहीं जा सकता था, तो वो वहीं बैठ गया और बोर हो रहा था क्योंकि उसके पास कोई भी नहीं था उसे परेशान करने के लिए। और वो रूम टू रूम मीन्स इस कमरे से दूसरे कमरे जाता जिसके साथ वो खेल सके। और फिर वो किचन में गया और उसने देखा कि सारे मग्स जो हैं वो नीटली अरेंज्ड किचन में रखे हुए हैं। तो उसको एक आइडिया आया। उसने सोचा कि वो मग्स से जगलिंग की प्रैक्टिस कर सकता है। जगलिंग मीन्स वो जो थ्री बॉल्स को ऊपर एयर में फेंकते हैं और फिर उनको कैच करते हैं, जिस टाइप से जोकर करता है। उसने सोचा कि वो मग से करेगा क्योंकि उसने पहले रॉक्स मीन्स पत्थरों से या कुछ भी सामान से पहले उसने किया है, बट कभी उसने मग्स से जगलिंग ट्राई नहीं की थी। और वो सोचता है कि मैं प्रैक्टिस करता हूँ और हो सकता है कि मैं उसमें परफेक्ट हो जाऊँ और फिर मैं अपनी फैमिली को भी ये दिखा सकूँगा। और फिर वो किचन जो काउंटर था, किचन काउंटर लाइक this, इस पे वो ऊपर चढ़ता है और मग्स को नीचे लाता है। और जो पहला मग उसे मिलता है वो माला का ब्लैक मग था। और फिर वो बोलता है, सोचता है मन में कि मुझे पहला मग जगल करना ट्राई करना चाहिए। और फिर वो ब्लैक मग ऊपर एयर में फेंकता है और इससे पहले कि वो उसे कैच कर पाता, जो मग था वो ग्राउंड पे गिर जाता है और उसके छोटे छोटे टुकड़े हो जाते हैं। और फिर वेंकट बहुत ही ज़्यादा डर में बैठ जाता है। और फिर वो सोचता है कि अब तो मैं गया, she is going to kill me, Mala मुझे माफ़ नहीं करेगी। और इस टाइप के थॉट्स जो हैं वो उसके माइंड में आते हैं। और फिर वो जो मग के पीसेस थे उनको लंबे समय तक देखता रहता है और सोचता है कि क्या करें। फिर वो frantically, frantically means quickly, because one is worried about something, means बहुत ही जल्दी जब हम चिंता में होते हैं या फिर किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा डर जाते हैं तो हम जल्दबाजी में जो करते हैं, उसने वैसे ही जल्दी से किचन ड्रॉर्स में देखा और उसको फाइनली एक ग्लू का ट्यूब मिला। वो ट्यूब पूरा सूखा हुआ था और उसके क्रस्टी मीन्स जो क्रस्ट से बाहर आते हैं वैसे आ रहे थे, पर उसमें कुछ ग्लू बचा हुआ था। तो और वो जो मिडिल में थोड़ा सा स्क्वीशी सा था, तो उसने उसको स्क्वीज स्क्वीज कर करके जो लास्ट ग्लू जहाँ पे ग्लू था वहाँ पे फाइनली ग्लू आया उसमें से बाहर।
और फाइनली एक ही घंटा बचा, एक ही घंटे में कुछ मिनट्स बचे हुए थे जब माला घर आने वाली थी और उसने फाइनली जो मग था उसको रिसेंबल करने की कोशिश की, ग्लू से चिपकाने की कोशिश की और वापस से काउंटर पे जंप करके मग को दोबारा से वापस रख दिया और फिर वो विंडो पे जाकर बैठ गया और सारे जो उसने एफर्ट्स किए वो उसने अपने ग्लू से कवर अप कर दिए और फिर वो वापस से जैसे बैठा हुआ था वैसे रेन को देखने लगा और उसने सोचा कि maybe it's better to get bored, मतलब शायद बोर होना ही सही है। और ये उसने सोचा और फिर डिसाइड किया कि वो जो बाकी की सारी आफ्टरनून है वो रेन को देखते हुए ही वॉच करेगा। So this is the explanation of the story. समझ आया आपको कि कभी-कभी बोर होना ही बेटर होता है। So read this story at your home and write down the word meaning, slobbering, exasperated, frantically. इस टाइप के ये जो वर्ड मीनिंग्स हैं इनको आप अपनी सी डब्ल्यू कॉपी में राइट कीजिए। And in our next class we will do the question answer and exercise. Thank you.